हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी का सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे और दोस्तों सारा क्वेश्चन काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। दोस्तों इस वीडियो से आपके बोर्ड एग्जाम में पंद्रह से बीस क्वेश्चन टकराएगा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, अभी जितना भी प्रश्न बतलाएंगे आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है, नाशपाती का वैज्ञानिक नाम या वनस्पति नाम क्या है? नाशपाती का वैज्ञानिक या वनस्पति नाम क्या है? पायरस कम्युनिस नाम है। क्या है? पायरस कम्युनिस, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, मुकुलन द्वारा जनन निम्नांकित किसमें होता है? निम्न में से किसमें मुकुलन द्वारा जनन होता है? देखिए ईस्ट में भी होता है और हाइड्रा में, दोनों में होता है। सिर्फ आप लोग ईस्ट नहीं मारिएगा, हाइड्रा में भी मुकुलन के द्वारा ही जनन होता है। तो ए और बी कर लीजिए, ए और बी दोनों हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर बी कर लीजिएगा। देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या है, प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? तो देखिए ये अदरक, अदरक, अदरक और हल्दी दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है शल्क कंद का निम्नांकित में कौन उदाहरण है? तो यह प्याज हो जाएगा शल्क कंद का उदाहरण, ठीक है। अंत तक बने रहिएगा, सारा क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आवृत बीजी में किस प्रकार का भ्रूणपोष पाया जाता है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। त्रिगुणित क्या होता है? त्रिगुणित आपका भ्रूणपोष आवृत बीजी में पाया जाता है, ठीक है। तीसरा है पराग, पराग पिंड निम्नांकित किसमें पाया जाता है? पराग पिंड निम्न में से किसमें पाया जाता है आपको बतलाना है। देखिए मदार में पाया जाता है, मदार आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, निम्नांकित में कौन पार्थेनोकार्पिक फल है? पार्थेनोकार्पिक फल है ये आपका केला हो जाएगा, ठीक है। स्तन ग्रंथियों, ग्रंथियां निम्नांकित किस ग्रंथि का रूपांतरण है? तो यह आपका है श्वेत ग्रंथि। क्या हो जाएगा? श्वेत ग्रंथि या श्वेत ग्रंथि आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला है देखिए हीमो हीमोकोरियल, हीमोकोरियल अपरा निम्नांकित किसमें पाया जाता है? हीमोकोरियल अपरा तो यह मनुष्य में पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा मनुष्य में पाया जाता है। अगला है भ्रूण में अनुवांशिक विकार के अध्ययन के लिए निम्नांकित कौन सा परीक्षण इस्तेमाल होता है? भ्रूण में अनुवांशिक विकार के अध्ययन के लिए कौन सा परीक्षण का इस्तेमाल किया जाता है? वह परीक्षण का नाम है एमनी, एमनियोसेंटेसिस। क्या हो जाएगा? एमनियोसेंटेसिस, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी हो जाएगा। अब है अमर बेल क्या है, बतलाना है अमर बेल क्या है। देखिए अमर बेल आपका है ये पूर्ण, पूर्ण तना परजीवी, पूर्ण तना परजीवी हो जाएगा। अगला है जलीय यानी हाइड्रोफाइट्स पौधे, पौधे का निम्नांकित में कौन उदाहरण है? जलीय पौधे का उदाहरण इनमें से कौन हो जाएगा?
ये आपका हो जाएगा कमल, कमल हो जाएगा, हाइड्रिला हो जाएगा, ट्रापा, ये सभी आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। और देखिए वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग एक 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 लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, ठीक है। और चैनल पर पहली बार जो विजिट कर रहे होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है, उत्परिवर्तन निम्नांकित किसके द्वारा प्रेरित कराया जा सकता है? तो यह आपका हो जाएगा ये इंफ्रारेड विकिरण के द्वारा, ठीक है। अगला है, मानवों में रुधिर वर्ग ए बी ओ के लिए कितने जीन जिम्मेवार हैं? तो इसमें तीन जीन हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है, बी डी एन ए में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है? तो यह हो जाएगा आपका तीन दशमलव चार, ठीक है, तीन दशमलव चार, ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी नंबर हो जाएगा। अगला देखते हैं क्या निम्नलिखित में कौन समापन कूट, कूट कौन है? समापन कूट का इसमें कौन हो जाएगा? इसमें समापन कूट आपका यू ए ए है, यू ए ए। अगला है डी एन ए द्विकुंडली, द्विकुंडली की विशेषता निम्नलिखित में से क्या है? यह है पूरक तथा प्रतिसमांतर। क्या हो जाएगा? पूरक तथा प्रतिसमांतर। अगला देखते हैं क्या है, मनुष्य का अवशोषी अंग निम्नलिखित में बताइए। मनुष्य का अवशोषी अंग आपका हो जाएगा निक निक्टिटेटिंग झिल्ली एवं कॉकिक्स, ये दोनों आपका मनुष्य का अवशेषी अंग हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है, आर्कियोस्टेरिक्स किस काल में पाया जाने वाला पक्षी था? बताइए आर्कियोस्टेरिक्स किस काल में पाया जाने वाला पक्षी था? तो यह आपका है ये जुरासिक काल में, जुरासिक काल। अगला है जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं पेलियोन्टोलॉजी, पेलियोन्टोलॉजी। राइबोन्यूक्लियोटाइड को निम्नलिखित में कौन परिभाषित करता है? तो यह करता है आपका ये राइबो क्या है, राइबोन्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट ग्रुप करता है, ठीक है। अगला है किस कोशिका कोशिकांग की मदद से स्थानांतरण की क्रिया संपन्न होती है? उसका नाम बतलाना है, राइबोसोम हो जाएगा, राइबोसोम, ठीक है। क्या है अगला है ह्यूम ह्यूमोरल असंक्रमणीयता किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है बी कोशिकाएं से। टाइफाइड बीमारी का निम्नलिखित में कौन रोगजनक है? तो साल्मोनेला टाइफी हो जाएगा, साल्मोनेला टाइफी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, केचुआ, फफूंद, गोबर बीटल तथा मृदा माइट्स आदि में क्या समानता है? तो इसमें डेट्री डेट डेट्रीटिवोरस है, ठीक है, इन सभी में क्या है, डेट्रीटिवोरस है पाया जाता है, ठीक है। गिर वन किसके लिए विख्यात है? तो यह आपका शेर के लिए विख्यात है, ठीक है, शेर के लिए। अगला देखते देखते हैं क्या है, एक परितंत्र।
एक मिनट, क्या है, एक परितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार की होती है? तो ये, ये आपका हो जाएगा ग्रेजिंग हो जाएगा। क्या है, एक परितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार की होती है? <clears throat> इसमें कितना प्रकार की होती है, ग्रेजिंग इसमें होता है, एक ग्रेजिंग होता है, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ये हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु विलुप्त हो गया है? तो इस उस जंतु का नाम क्या है? डोडो। क्या है? डोडो आपका विलुप्त हो चुका है, ठीक है। अगला है मरुद्भिदी पौधा निम्नलिखित में से कौन है? मरुद्भिदी पौधा निम्नलिखित में से कौन है? यह आपका है ये कैजुराइना एवं नागफनी, आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है आपका प्राकृतिक जीन क्लोनिंग संवाहक का उदाहरण कौन है? टाई टाई प्लाज्मिड हो जाएगा, टाई प्लाज्मिड। अगला अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक कौन है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। यह एन ओ टू और एस ओ टू हो जाएगा। सर, सरबती सो, सोनोरा, सोनोरा तथा कल्याण सोना किसकी किस्म है? तो यह गेहूं का किस्म हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गेहूं का। दूध किस जीवाणु द्वारा दही में रूपांतरित होता है? तो यह आपका लैक्टोबैसिलस, ठीक है। कायिक, कायिक भ्रूणोद्भव निम्नांकित किसके द्वारा किया जा सकता है? तो यह आपका जी, जीव द्रव्य संवर्धन के द्वारा। R N, R N A I तरीके से किसे नियंत्रित किया जा सकता है? किसे नियंत्रित किया जाता है? तो यह है आपका निमेटोड्स को नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। अगला है पिस्टिया, पिस्टिया में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? तो यह होता है ऑफसेट के द्वारा। अगला है ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला के माइको, माइ, माइकोएट में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? इसमें आठ होती है, ठीक है, आठ। अगला है परिवर्धनशील भ्रूण द्वारा भ्रूण पोष का उपभोग किसके बीज में होता है? तो यह आपका है मटर के बीज में। भूमि फलनी फल है, भूमि फलनी फल कौन हो जाएगा? मूंगफली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मूंगफली। अगला है गर्भाशय में डेस, डेसीडुआ बाहर कब आता है? तो यह आता है शिशु के जन्म के बाद। अगला है गर्भान अवधि है, गर्भान अवधि है निषेचन एवं शिशु जन्म के बीच का, ठीक है, निषेचन एवं शिशु जन्म के बीच का। अगला देखते हैं क्या है, सेर्टोली सेल्स का नियंत्रण पिट्यूटरी के किस हार्मोन द्वारा होता है? यह एल एच हार्मोन के द्वारा। शरीर से बाहर होने वाले निषेचन को क्या कहा जाता है? इन विट्रो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इन विट्रो, याद रखिएगा। इनमें से कौन उभयलिंगी नहीं है? उभयलिंगी नहीं है घरेलू मक्खी आपका हो जाएगा, घरेलू मक्खी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें कौन जलोदभिद पौधा है? जलोदभिद आपका सिंघारा हो जाएगा, ठीक है, सिंघारा। अगला है उच्च श्रेणी के पौधों में अर्धसूत्रण किस समय होता है?
तो यह होता है युग्मक बनते समय, ठीक है। केचुआ प्राणी है, केचुआ आपका द्विलिंगी है, याद रखिएगा द्विलिंगी पूछा गया है क्वेश्चन। इनमें से कौन सा भाग द्विगुणित है? देखिए युग्मनज आपका क्या है, द्विगुणित है, याद रखिएगा। अगला है इनमें से कौन सा भाग अगुणित है, यानी अगुणित बताना है, एन बताना है, अगुणित इनमें से कौन है? पराग आपका अगुणित है, ठीक है। इनमें से कौन, इनमें से कौन वाक्य सही नहीं है, कौन वाक्य सही नहीं है, पढ़िए कौन है जाएगा। ये आपका है अंडाशय बीज के रूप में विकसित होता है, यह बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है, ये सही नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। पुनर् पुनर् पुनरुद्भवन की क्रिया निम्नांकित में से किसमें होती है? यह होती है स्पंज में। किसमें होती है? स्पंज में। चलिए अगला, जलकुंभी पैंसठ हजार से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न कर सकता है? काफी इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, आठ माह में। अगला, इनमें से कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? तो यह आपका है बांस, ठीक है, याद रखिएगा ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बांस हो जाएगा। निम्न में से किसमें बारह वर्ष में सिर्फ एक बार पुष्प खिलते हैं? बारह वर्ष में एक बार नीला कुरंजी, याद रखिएगा सभी स्टूडेंट, नीला कुरंजी आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रकंद का एक उदाहरण है, प्रकंद का एक उदाहरण आपका है ये अदरक, अदरक। कलिकारोपण उदाहरण है, कलिकारोपण उदाहरण है कायिक जनन का, कायिक जनन का। गेहूं, गेहूं षटगुणित होता है जिसमें कुल गुणसूत्र संख्या बयालीस होती है, तो इसके किसी युग्मक में गुणसूत्र कितने होंगे? सात हो जाएगा। मक्का के अर्धसूत्री में गुणसूत्रों की संख्या होती है, इसमें गुणसूत्रों की बीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, निम्नांकित में किसका पादप का अगुणित होता है, यानी हैप्लॉइड होता है, किसका होता है? तो ये शैवाल, कवक, ब्रायोफाइट्स सभी का हो जाएगा। इनमें से किस समुदाय के पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यक है? यह शैवाल, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स सभी के, इस, इन सभी का हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, जब युग्मक संलयन जीव के शरीर के बाहर होता है तब यह तब तब उसे कहते हैं, तब उसे क्या कहते हैं? उसे बाह्य निषेचन कहते हैं। जीव के शरीर के बाहर होता है उसे बाह्य निषेचन, जैसे आपका मेढक हुआ, ठीक है। अगला देखिए, द्विखंडन किसमें पाया जाता है? अमीबा, पैरामेशियम, आप सभी जानते हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल हो जाएगा। द्विखंडन अमीबा और पैरामेशियम दोनों हो जाएगा, अमीबा पैरामेशियम दोनों, ऑप्शन नंबर डी। मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? आप सभी जानते हैं किसमें होता है, ईस्ट और हाइड्रा दोनों में होता है। इसमें हाइड्रा ऑप्शन नहीं है तो कोई बात नहीं है, जैसे दूसरा नंबर क्वेश्चन में था ईस्ट और हाइड्रा दोनों, तो दोनों को आपको याद रखना है। मुकुलन द्वारा जनन ईस्ट और हाइड्रा दोनों में होता है। नेक्स्ट क्या है, इनमें से कौन पुष्पी पौधे के जनन में काम नहीं आता है? तो यह आपका है ये कोनिडिया, कोनिडिया। पेनिसिलियम नामक कवक में अलैंगिक जनन मुख्य रूप से किस संरचना के द्वारा आ, क्या है, किस संरचना के द्वारा होता है, बतलाइएगा। तो यह आपका है कोनिडिया के द्वारा, इसका भी हो जाएगा। अगला है जब दो भिन्न जो दो जब दो भिन्न विभेद के युग्मक संलयन करते हैं तो प्रजनन तो प्रजनन की इस विधि को क्या कहेंगे, इस प्रजनन की इस विधि को कहेंगे लैंगिक प्रजनन, ठीक है। जीवाणुओं में कायिक प्रवर्धन होता है तो यह होता है द्विखंडन द्वारा, ठीक है, द्विखंडन द्वारा। अगला है किसमें जनन जनक कोशिका दो में विभक्त होकर नए जीवों को जन्म देती है, तो यह आपका है मोनेरा, मोनेरा और प्रोटिस्टा दोनों में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका सी नंबर हो जाएगा, मोनेरा एवं प्रोटिस्टा दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या जेम्यूल्स बनते हैं। देखिए जेम्यूल्स का जो निर्माण होता है ना वह आपका स्पंजों में होता है, जेम्यूल्स का निर्माण, ठीक है। अब देखिए इसे किसे बंगाल का आतंकी किसे कहा जाता है, आप सभी स्टूडेंट को बताना है सत्तर का जवाब हम इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, ठीक है। बंगाल का आतंक किसे कहा जाता है, ब्रायोफाइट, जलकुंभी, अगैव, केला। हम आपको ये भी क्वेश्चन बताए हुए हैं किसी दूसरे वीडियो में, तो आपको बतलाना है बंगाल का आतंकी किसे कहा जाता है। एक क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स में बतलाइएगा और सही होगा तो हम जवाब देंगे, सही है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में फिर आपके साथ। और देखिए हम हम अपने दूसरे चैनल पर आ, हिंदी का वीडियो डाल दिए हैं, आप लोग देखिए, ठीक है। प्रत्येक दिन प्रत्येक दिन आप सब दिन वीडियो उस पर जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही।